जब बाबा साहब बंबिट कर सविधान का राड राफ याने कच्चा मसुदा घर पर लिख रहे थे उस वक्त उनसे मिलने के लिए डॉक्टर पंजाबराव देशमु काहे थे बाबा साब ने उन पर स्वागत किया और राड राफ्ट यानि कच्छा मसुदा उनको देते हुए कहा ज़़ा ज़रा इस पर नजर घुमाई अगर आपके पास इस संदर्वे में कोई सुजाव है तो बताए मैं थोड़ी ही देर में आऊंगा एसा खेर कर बाबा साब भार चलेगी जब बाबा साब वापस आये तो देखा कि डॉक्टर पंजाब राव देश्मुक की आँखों से आशू निकल रहे है यह देख कर बाबा साब ने पूछा दादा आपके आँखों से आशू क्यों निकल रहे हैं जबाब दोते हुए पंजाब राव देश्मुक ने कहा बाबा साब मैं आपके पास पुन्भी मराटा समाज के लिए आरक्षन का प्रावदान कर दो यह कहनी के लिए आया था मगर आप कितने महाने जो आपने कहने के पहले ही पुन्भी मराटा समाज के आरक्षन क प्रावदान करके मसुदा बनाया है यह पढ़ने के बाद मैं इतना भावख हो गया हूं कि ही आखों से आशू निकल रहे हैं एक खुशी के आशू रोकने से रुख्ण नहीं रहे हैं जब सविधान लिखकर पूरा हो गया तब बाबा साफ अमबेट करके आखों में पानी आ आपने है आपके मन के अनुसार किसी विव्यक्ति जाती धर्म के साथ बैक्दवावन करते हुए समता मुलक स्विधान लिखकर आप क्यों रो रहे हैं तो बाबा साथ बांबेट कर पत्रकार को जवाब देते हुए कहते है कि समता मुलक सविधान लागू करने के लिए जिनके हातों में मैं सविधान दे रहा हूँ मेरा उन पर विश्वास नहीं है कि जैसे लिखा है वैसे ही उस परकार से ही लागू करेंगे इस बात पर मेरा विश्वास नहीं है इसलिए मैं रो रहाँ उस समय है बाबा साथ ने जो कहा आज वर्तवान में वो सही सावित हुआ सविधान के एक कलम 340 के आमसार पुन्भी महराटा को अरक्षन यानी प्रतिनी दित्व का प्रावदान किया गया है मगर जान भूजकर इस देश के शाशक वर्ग प्रामन पुन्भी महराटा समाज के लुगों को अरक्षन से वंचित तरका है